Hello students, welcome to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ लेके आई हूँ find the multiplicative inverse of ये जो आपके पास पार्ट्स मैंने दे रखे हैं four minus three i, root five plus three i and thirteenth है माइनस का आई। इनके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हमें फाइंड आउट करने हैं। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होते हैं ये ऑलरेडी मैं इंट्रोडक्शन में बता चुकी हूँ। इसके नेम में ही बता होता कि इनवर्स यानी कि किसका इनवर्स करना है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। मल्टीप्लाई का इनवर्स क्या होता है, डिवाइड, यानी कि जो भी नंबर आपको गिवन होगा, जो भी Complex number गिवन है उसको आप पहले डिवाइड में ले आओगे, यानी कि मल्टीप्लाई का उल्टा डिवाइड। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स की सीधी सी यही डेफिनेशन मैंने बताई थी कि जो भी आपको Complex number गिवन है उस मल्टीप्लाई का इनवर्स कर देना, यानी कि उसको डिवाइड पे ले आना। जैसे फर्स्ट पार्ट हमारे पास है इलेवन क्वेश्चन का, फोर माइनस का थ्री आई, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है तो फोर माइनस थ्री आई इस पूरे Complex number को मैंने डिवाइड पे लिख दिया। देन हम क्या करते हैं, मैंने आपको बताया था कि किसी भी Complex number में जो ये आयोटा वाली फॉर्म होती है, जो आई होता है ये नीचे डिनोमिनेटर में नहीं रहता है, सेम रूट वाला कंसेप्ट इसमें लगता है, इसको हम रैशनलाइज कर लेते हैं। फोर प्लस थ्री आई से रैशनलाइज कर देंगे ताकि आपके पास जो ये नीचे से आई आपको दिख रहा है वो रिमूव हो जाएगा। तो देखो फोर वन की मल्टीप्लाई इससे होगी तो ये हो जाएगा four plus three i. Then यहाँ देखिए ए माइनस बी और ए प्लस बी, यहाँ पे आप आइडेंटिटी यूज़ करेंगे। कौन सी आइडेंटिटी यूज़ करोगे आप इसमें, ए माइनस बी और ए प्लस बी की आइडेंटिटी हमने पढ़ी थी क्लास एट्थ या नाइन्थ से हम इसको पढ़ते आ रहे हैं, A square minus B square. तो यहाँ पे आपके पास हो जाएगा फोर स्क्वायर, यानी कि ए आपके पास फोर है, four square minus B square, B square यानी कि थ्री आई का स्क्वायर, आपके पास बी क्या है, थ्री आई का स्क्वायर। देन ये हो गया four plus three i upon four का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, थ्री आई का स्क्वायर, थ्री आई का स्क्वायर मतलब आपने थ्री का स्क्वायर नाइन करना और यहाँ पे ये आई का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि थ्री का स्क्वायर नाइन, आई का स्क्वायर कितना होता है माइनस वन, ये आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन हो गई, यहाँ पे नाइन है, नाइन वन जा नाइन, तो ये माइनस का नाइन आया, तो ये कितना आ गया आपके पास four plus three i upon minus minus plus, तो ये नाइन प्लस का हो गया, नाइन में सिक्सटीन प्लस करोगे आप ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हुआ। देन आप इसको, ये आपका कन्वर्ट हो चुका है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आपका निकल गया। बस हम इसको थोड़ा सा अच्छे से अरेंज करके कॉम्प्लेक्स फॉर्म में लिख देंगे। कॉम्प्लेक्स फॉर्म हमारी हमेशा क्या होती है, ए प्लस आई बी, यही फॉर्म होती है कॉम्प्लेक्स। इसमें रियल पार्ट आपके पास आपको शो हो रहा है अलग से एंड इमेजिनरी पार्ट आपको अलग से दिख रहा है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास root five plus three i, इसमें भी हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालेंगे तो पहले इसको डिवाइड फॉर्म में लिख देंगे, जो भी Complex number गिवन है, देन रैशनलाइज करेंगे।
सेम वही प्रोसेस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा यहाँ पे a plus b and a minus b identity लग गई, रूट फाइव स्क्वायर यानी कि ए स्क्वायर, ये a square minus b square, तो ये आपके पास आ गया रूट फाइव माइनस का थ्री आई, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव होता है, थ्री आई का स्क्वायर अभी हमने यहाँ पे बताया था कैसे निकला था, थ्री आई का स्क्वायर नाइन आई स्क्वायर करके माइनस नाइन आ गया था, तो माइनस नाइन कर देते हैं। देन रूट फाइव माइनस का थ्री आई, तो five minus minus plus nine हो जाएगा आपके पास, तो ये रूट फाइव माइनस का three i, nine plus five कितना होता है आपके पास, ten eleven twelve thirteen fourteen, okay, ये आपके पास जाता है fourteen. Then root five upon fourteen and three i upon fourteen. Then आपके पास नेक्स्ट है माइनस का आई, इसका मल्टीप्लिकेटिव इन्वर्स करना है तो माइनस साइन को हमसे, माइनस साइन से कोई मतलब नहीं, minus sign as it is रहेगा, इस आई को हम डिवाइड में लिख देंगे ऐसे, ठीक है। आई को डिवाइड, डिवाइड में लिखने के बाद देन हम देन क्या करेंगे, ये आई आपका डिनोमिनेटर में है, रैशनलाइज कर देंगे इसको, सेम रैशनलाइज का प्रोसेस वही रहेगा। जो नेगेटिव साइन है, नेगेटिव साइन से कंफ्यूज नहीं होना है हमने कि ये नेगेटिव साइन चेंज होगा कि नहीं, वो वहीं पर रहेगा जहाँ पर है। देन ये आई हो गया ऊपर, I into I is I square, so I equal I upon I square की वैल्यू माइनस वन होती है। अब यहाँ पे देखिए ये माइनस साइन मैंने यहाँ पे नहीं लगाया, इसको लगा लेंगे हम यहाँ पे, minus I as it is रहा, ऊपर वाला जो है ऊपर वाला सेम रहेगा आपके पास माइनस साइन, और इस आई स्क्वायर की वैल्यू मैंने माइनस वन कर दी थी, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो पॉजिटिव आई हमारा आंसर आ गया। तो हमारे इसके multiplicative inverse eleventh twelfth and thirteen के कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करेंगे, तो please pause the video and note this question, and if you like my video please like share subscribe my channel. Thank you.